अस्सलाम वालेकुम। जी, इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक्सेल के अंदर t-test कैसे लगाना है। t-test होता क्या है? दो सैंपल्स को आपस में कंपेयर करने को t-test बोलते हैं। अभी दो चीज़ों को कंपेयर करना है, यहाँ पे मेल्स और फीमेल्स को हम कंपेयर कर रहे हैं। तो मेल्स के नंबर हैं और यहाँ पे फीमेल्स के नंबर हैं, किसी भी सब्जेक्ट सब्जेक्ट्स में से हो सकते हैं आउट ऑफ 150, ठीक है। तो this is just an example और हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि t-test लगाने के लिए हमने जब इनको कंपेयर करना है तो दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि यहाँ पे इक्वल टू लिखें, इक्वल टू लिखने के बाद आप यहाँ पे लिखें t-test, टैब का बटन दबाएं, ये पहले इस एरे को सिलेक्ट कर लें, कॉमा लगाएं, दूसरी एरे को सिलेक्ट कर लें, कॉमा लगाएं, और ये पूछता है वन टेल के two tail, two tail select करें इसमें से, कॉमा लगाने के बाद क्योंकि ये अनपेयर्ड है, सेम जगह से नहीं है, तो फिर मैं टू लगाता हूँ। इसको मैं ब्रैकेट बंद करता हूँ तो ये मेरे पास पी वैल्यू आ गई। अब अगर ये पी वैल्यू 0.05 से लेस है तो ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस होगा, सिग्निफिकेंट होगा। इसको लिखने के लिए मैं यहाँ पे इफ़ का फॉर्मूला लिखता हूँ, if this is less than this value then significant difference है, अदरवाइज़ यहाँ पे कह दो नॉन सिग्निफिकेंट है। तो इस फॉर्मूले का यूज़ करते हुए मैंने यहाँ पे लिखा, तो इसकी वजह से मुझे नज़र आ गया कि ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। ठीक हो गया, पहला तरीका ये था जी हमारे पास। दूसरा तरीका ये है कि डेटा एनालिसिस की टूल पैक को हम इंस्टॉल करें। हम यहाँ पे डेटा पे क्लिक करते हैं ऊपर टैब्स के अंदर और यहाँ पे हमारे पास डेटा एनालिसिस टूल पैक आएगा, लेकिन अभी नहीं आ रहा। उसको एक्टिवेट करने के लिए आप यहाँ पे फाइल पे क्लिक करें, ऑप्शन पे क्लिक करें, एड-इन्स पे क्लिक करें, गो पे क्लिक करने के बाद एनालिसिस टूल पैक को ओके कर दें। ओके करते ही यहाँ पे डेटा एनालिसिस आ जाएगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने t-test को सिलेक्ट करना है और हमने two sample assuming equal variance या अनइक्वल वेरिएंस ये वाला सिलेक्ट करना है। ओके कर लिया, रेंज वन यहाँ पे लिख दी, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद रेंज टू यहाँ पे आ गई। इसके बाद हमने लेबल्स जो हैं हमारे वो हैं और हमारा अल्फ़ा जो है पॉइंट ज़ीरो फाइव है, ठीक है। तो आउटपुट रेंज हमने कहाँ पे ये रिजल्ट्स प्रिंट करने हैं, इस पर क्लिक करें। अगर आपने न्यू वर्कबुक में करने हैं तो इस पर क्लिक कर दें। मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ और मैं कहता हूँ कि रिज़ल्ट यहाँ से स्टार्ट हों, ठीक है, या यहाँ से स्टार्ट हों, तो मैं ओके कर देता हूँ। तो ये हमारे पास पूरा t-test t-test आ गया। तो सबसे पहले क्या है जी, इसकी समरी है, मीन वेरिएंस ऑब्जर्वेशन कितनी है, पूल्ड वेरिएंस कितना है इसका, हाइपोथेसाइज मीन डिफरेंस कितना था, हमने कोई भी नहीं दिया, डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी है, इतनी है, t-test ये। तो हमारे पास टू टेल्ड का ये वाला हमारे पास जो पी वैल्यू आ रही है इसकी बेस पे हम बताएंगे कि हमारा रिज़ल्ट सिग्निफिकेंट है कि नहीं। तो अगर ये इससे लेस है देन इट मीन्स कि ये भी सिग्निफिकेंट है। इसको मैं देखने के लिए यहाँ पे लिखता हूँ पॉइंट ज़ीरो फाइव, लिखने के बाद सेम फार्मूला यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, राइट क्लिक करने के बाद फार्मूला पेस्ट करता हूँ यहाँ पे एफ एक्स का। तो अगर यहाँ पे सिग्निफिकेंट आ जाए दिस मीन्स कि this value is less than this one, तो ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। तो t-test इतना आसान है कि अगर आपने दो क्वांटिटी के दरमियान फ़र्क मालूम करना हो then you can, uh, actually apply this t-test. अब इसको हमने इंटरप्रेट कैसे करना है? इंटरप्रेट करने के लिए आपको बेसिकली मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन और डिफरेंट किस्म के फार्मूले जो हैं वो देखने पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको इसका एवरेज निकालनी पड़ेगी पूरी ऊपर वाली एरे की, तो मैं यहाँ से इसकी एवरेज निकालता हूँ और इसी को मैं यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालूंगा एस टी डी ई वी लगा के, डी ई वी, और ये मैं पूरी ऊपर से यहाँ तक इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल लूँगा। स्टैंडर्ड डेविएशन के बाद स्टैंडर्ड एरर क्या होती है? Standard deviation divided by square root of number of replicates. तो नंबर ऑफ रेप्लिकेट्स को देखने के लिए हम यहाँ पे काउंट का फंक्शन यूज़ करके ये इनका नंबर ऑफ रेप्लिकेट्स जो है वो देख लेंगे। ठीक है जी, समझ आ रही है यहाँ पे? इस तरीके से काउंट का फंक्शन लगा के हमने देखा। तो अब ये हमारे पास मीन है, ये हमारे पास है स्टैंडर्ड डेविएशन है, ये स्टैंडर्ड एरर है। ठीक है जी, तो इन तीनों को हम बॉक्स में करके और अपने तरीके से कलर कर देते हैं ताकि हमें पता रहे कि ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं। ठीक है, अ, मीन को थोड़ा सा ग्रीन कलर कर दें या कोई भी कलर कर दें, इट डिपेंड्स ऑन यू। इसके बाद यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन अगर हमने साथ वालों की भी देखनी है तो इसको इस तरीके से लगा लेंगे। तो हमारे पास दो वैल्यूज़ आ गई हैं, स्टैंडर्ड एरर एंड स्टैंडर्ड डेविएशन। तो हम क्या करेंगे, इंसर्ट करते हैं, यहाँ से हम बार प्लॉट बनाते हैं। बार प्लॉट बनाने के बाद हमने दो वैल्यूज़ जो हैं यहाँ पे शो करनी है। मैं ये आहिस्ता आहिस्ता सेलेक्ट डेटा पे जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद इन एक्सिस के लेबल्स दिखाता हूँ आपको। हमने ये सिर्फ दो चीज़ें करनी है, मेल वर्सेस फीमेल, ओके कर दिया। जो थर्ड वाला था वो रिमूव कर देते हैं क्योंकि ये हमारे काम की बात नहीं है, ये वाली चीज़ ओके करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिर्फ हमने ये दो बार्स लेनी है, मेल वर्सेस फीमेल आ गया। अब मेल वर्सेस फीमेल के ऊपर एरर बार्स लगाने के लिए हमें यहाँ पे क्लिक करना है, दोनों सेलेक्ट हो जाएंगे। एरर बार्स पे जाना है, इधर क्लिक करने के बाद मोर ऑप्शंस के ऊपर कस्टम पे जाएं, स्पेसिफिक वैल्यू पे जाएं। यहाँ से हमने एरर बार्स मिनिमम वाली और मैक्सिमम वाली वो लगा देनी है यहाँ से, इस तरीके से। ओके हो गया, तो ये हमारी एरर बार्स आ गई। तो ये दोनों सिग्निफिकेंटली डिफ़र कर रहे हैं, तो आप इ-, इस पे एस्टेरिक भी लगा सकते हैं किसी एक के ऊपर। अगर आपको लग रहा है कि ये ज़्यादा वाइड है रिजल्ट, तो आप इस तरीके से इनको कम भी कर सकते हैं। आप इस पे क्लिक करने के बाद, यहाँ पे क्लिक करने के बाद सीरीज़ ओवरलैप को भी चेक कर सकते हैं अगर आपने करना है, ठीक है। गैप विड्थ भी कम कर सकते हैं, इट डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। तो आप बड़ा इसके साथ जो है वो प्ले कर सकते हैं, ठीक हो गया। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को देख सकते हैं। तो ये हमारा ग्राफ तकरीबन रेडी है। अब यहाँ पे हम लगाते हैं इसका जी बॉर्डर लाइन, सॉलिड लाइन यहाँ पे लगाते हैं, इसको हम ब्लैक कर देते हैं। ये पब्लिकेशन रेडी ग्राफ की तरफ हम जा रहे हैं। यहाँ से इसको ब्लैक कर दिया। ब्लैक करने के बाद अब जो हमारा ये वाला फॉन्ट है इसे टाइम्स न्यू रोमन करते हैं। टाइम्स न्यू रोमन करने के बाद इसको कर देते हैं बारह। बारह करने के बाद इसको ब्लैक कर देते हैं। इसके ऊपर भी सेम यही वाला हमने फॉन्ट इस पर फॉर्मेट पेंट करना है, तो हमने उस पर वो भी सिलेक्ट करके लगा दिया। अब यहाँ पे आर बार्स को क्लिक किया, सॉलिड लाइन पे क्लिक किया और इसे भी ब्लैक कर दिया, ठीक है, और वन कर दिया। इसी तरह यहाँ पे क्लिक करना है, सॉलिड लाइन पे क्लिक करना है और इसका बॉर्डर भी लगा देना है, ठीक है। अब जो इसका बॉर्डर लगा हुआ है इसको नो लाइन कर देना, हमारे पास ये इस तरह चार्ट बन जाएगा। ये ऊपर वाला चार्ट इसको रिमूव कर देना है। अब यहाँ पे हम टिक मार्क्स लगाते हैं। आपने क्या करना है, लास्ट पे जाने के बाद टिक मार्क लगाना है, यहाँ से आउटसाइड, और इस पे भी हम आउटसाइड टिक मार्क लगा देते हैं, ठीक है जी। तो इस तरीके से हमारे पास ये चीज़ें आ गई। अगर आपने लेबल्स को शो करवाना है तो आप उस तरीके से वो भी करवा सकते हैं, बट I would say कि आप इसको ना करवाएं। तो यहाँ पे मेल वर्सेस फीमेल ये दोनों सिग्निफिकेंटली डिफर कर रहे हैं। अब आपने कैसे एनोटेट करना है, आप यहाँ पे एक बार लगा के भी इसे एनोटेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप सिंपली यहाँ से अगर चाहें तो डेटा लेबल्स लगाएं। डेटा लेबल्स लगाने के बाद एक का ये रिमूव कर दें, ठीक है, और यहाँ पे एस्टेरिक लगा दें कि ये उससे बढ़ रही है। इसको आप एडिट करें, एडिट करने के बाद एस्टेरिक लगा दें, तो यहाँ से साफ पता चल रहा है कि ये वाला एस्टेरिक बढ़ रहा है। अब इसका भी आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं जो हमने पहले किया था। मैं सिंपली इसको फॉर्मेट से लेता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ, ऑटोमेटिकली अप्लाई हो गया। तो इस तरीके से आप बहुत ईजीली अपना ग्राफ बना सकते हैं। अब एक यहाँ पे कमी है हमारे पास, हमने एक्सिस के टाइटल्स लगाने हैं। ये नीचे वाले का टाइटल तो मेल वर्सेस फीमेल हमारे पास आ गया। यहाँ पे मार्क्स लिख देते हैं आउट ऑफ 150, ठीक है जी, ये लिख देते हैं। इस पर क्लिक, इस पर क्लिक करके मैं इसको फॉर्मेट पेंटर करके इस पर भी पेस्ट कर देता हूँ, तो ये हमारे पास हो गया। अगर आपने इसको स्लो मतलब 11 करना है और बाहर वाली हेडिंग को ज़्यादा करना है तो हो जाएगा। अब इन दोनों में अगर आपने प्रोफेशनली इसको डिज़ाइन करना है तो आप इसको फिल पे जाके पैटर्न फिल भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको मैं इसको डिफरेंट पैटर्न देना चाह रहा हूँ, ये वाला आ, एक को मैं सेलेक्ट करूँगा, आप देखें दोनों सेलेक्ट हो गए, ये पॉइंट्स आपको नज़र आ गया। दोबारा क्लिक करेंगे तो एक सेलेक्ट हो जाएगा। इस पर क्लिक किया, इसका पैटर्न जो है मैं टोटल डिफरेंट दे रहा हूँ और मैं दोनों के जो कलर्स हैं, ठीक है, वो अपनी मर्ज़ी से डिफरेंट रख सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये थोड़े से ब्लैक की तरफ जाएँ, ठीक है, ब्लैक हो गया। यहाँ पे इसका पैटर्न हम ये वाला कर देते हैं। तो इस तरीके से मेल वर्सेस फीमेल को आप एक प्रोफेशनल जो ग्राफ है उसके थ्रू आप लिख सकते हैं। अब इसको इंटरप्रेट कैसे करना है, अगर इंटरप्रिटेशन के लिए आप एग्री हैं कि इसको इंटरप्रेट कैसे करना है और लफ्ज़ों में कैसे लिखना है, then let me know in the comment section, so I will teach you how to do that. Otherwise मैंने अपने लाइव बूट कैंप्स के अंदर ऑलरेडी इनको इंटरप्रेट करना सिखा दिया। टेक केयर जी, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।